Hello dear students, welcome back. कैसे हो आप सब? JEE mains किसी न किसी शिफ्ट में इस टाइप का प्रॉब्लम नहीं पूछे, ऐसा हो ही नहीं सकता। इवन JEE Advanced में भी इस टाइप का प्रॉब्लम बहुत आया हुआ है पहले, मोस्ट रिपीटेड टाइप आप बोल सकते हो। कैसे करेंगे ध्यान से देखिएगा। और सबसे मज़ेदार बात है ना कि ये क्वेश्चन को सॉल्व करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता और ईजी होता है। देखिए सबसे पहले आपको जब लिमिट दे रखा है एक्स अप्रोच किसको कर रहा है पाई बाई टू, तो सबसे पहले आपको क्या चेक करना चाहिए, इंटरमीडिएट फॉर्म। उसके लिए देखिए एक्स पाई बाई टू को अप्रोच कर रहा है, तो यहाँ पे अगर x pi by two put करेंगे तो ये लोअर एंड अपर लिमिट क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा, मतलब ऊपर तो जीरो आ गया, ठीक है। और जब यहाँ पुट करेंगे तो ये भी आपका जीरो हो जाएगा, मतलब ये मेरे पास हो गया इंटरमीडिएट फॉर्म। सबसे पहला स्टेप तो हमने पार कर लिया, इंटरमीडिएट फॉर्म, ठीक है ना, इंटरमीडिएट फॉर्म हो गया, राइट, ठीक है। अब इसके बाद क्या अप्लाई करते हैं, ऑब्वियस बात है इसके बाद अप्लाई हो जाएगा। जब ये फॉर्म पता चल चुका है तो L hospital rule, L hospital rule apply कर लेंगे। न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को सेपरेटली डिफरेंशिएट करते हैं, तो लिमिट एक्स टू हो जाएगा मेरे पास पाई बाई टू। जब इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो अब इसको डिफरेंशिएट करने क्या अप्लाई हो जाएगा, तो leibnitz formula. देखिए ये बस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, बस क्वेश्चन खत्म, क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। तो अब leibnitz formula अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, पहले ये अपर लिमिट को जो कि कांस्टेंट है यहाँ पे डालते हैं और देन उसको डिफरेंशिएट भी करते हैं, जो कि कांस्टेंट है तो जीरो हो जाएगा, लिखने का जरूरत नहीं है वैसे, ठीक है, जीरो लिख दिया। माइनस सेम हम लोअर के साथ करेंगे तो लोअर एक्स क्यूब हम कहाँ टी की जगह पुट करेंगे, तो यहाँ पे हो जाएगा कॉस एक्स क्यूब, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास वन अपॉन थ्री और इंटू देन एक्स क्यूब को डिफ्रेंशिएट भी करेंगे, यहाँ पे हो जाएगा three x square divided by यहाँ पे हो जाएगा टू इंटू एक्स माइनस कितना हो जाएगा मेरे पास पाई बाई टू, ठीक है ना, इसको भी डिफ्रेंशिएट कर लिया। अगेन देखो ये आपका बच गया सिर्फ कॉस एक्स, ठीक है, और ये three x square. Again x equal to pi by two आप पुट करके देखिए तो cos pi by two zero, again zero by zero form हो गया। अगेन अप्लाई करेंगे l hospital Rule, ठीक है, तो लिमिट यहाँ पे लिखेंगे एक्स टू हो जाएगा मेरे पास पाई बाई टू। अब देखिए ये माइनस थ्री को मैं बाहर कर लेता हूँ एंड then x square और क्या लिखा हुआ है कॉस एक्स, ये थ्री थ्री गायब हुआ है तो इसको डिफ्रेंशिएट करूंगा, प्रोडक्ट रूल ऑफ differentiation, यानी कि x square into cos x का differentiation this and then plus मेरे पास हो जाएगा कॉस एक्स और इंटू यहाँ पे हो जाएगा two x and divided by इसका जब करूंगा तो सिर्फ हो जाएगा टू, ठीक है। डिनोमिनेटर से यहाँ पे एक्स हट गया, डायरेक्ट अब x equal to pi by two put कर लीजिए, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री ब्रैकेट, अब यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास pi upon two whole square और यहाँ माइनस आ जाएगा and then sine pi by two कितना होता है वन होता है, एंड यहाँ पे पुट करूंगा तो कॉस पाई बाई टू जीरो हो गया, खत्म, ठीक है, एंड डिवाइडेड बाई कितना लिखा हुआ है मेरे पास टू लिखा हुआ है, यानी कि मेरे पास आंसर जाएगा minus minus plus and then three pi square upon four into D, यानी कि three pi square upon eight, three into this, यानी कि हमारा आंसर आ गया। तो सबसे ज़्यादा रिपीट करता है इस टाइप का प्रॉब्लम, और हो सकता है कि आगे आपका जो एग्जाम बचा हुआ है JEE mains का, तो किसी न किसी शिफ्ट में शायद इस टाइप का आ जाए और आपको आता होगा, ये तो I am sure कि आपको ये प्रॉब्लम आता होगा, ठीक है। तो और ईजी भी होता है और स्कोरिंग होता है, चार नंबर आपको आसानी से दिला देता है। Thank you.